आव पावन प्रग्यापूराण मा नवी साल ना नवा प्रथम दिवसे जरेज नवा प्रक्रण मा जैई रया छिए नारी महत्मे प्रक्रण मा जैई रया छिए त्यारे एक गायत्री महामंत्र सवने सद बुद्धी मले सवनू कल्याण थाये सव ज्वल भविश्यना मार ग्यागरवदे ते विद्धि विवाव ना थे ओम भुर्भुवाह श्वाह तत्सवितुर्वारेन्यं भरगोदे वस्यधि माहि धियोयोनाः प्रचोधया ओम खंड मंडलाकारं व्याप्तम येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तश्मै स्री गुरुवेनवा मात्रिवत लाले त्रिच पित्रिवत मार्ग दर्शिका नमोस्त गुरुषत्ताये स्रद्धा प्रज्या युटाचया आउ पावन प्रज्या पूरानमा नारी प्रकर्णमा जाये चिये नारी मात्मे प्रकर्णमा जाये चिये तो सत्र नाज त्रिजादी उसे प्रवचनमा स्रोताओ नियाजरी खोब हती विग्य जनोनी सुग्य जनोनी संख्या दर्रोज वधती जती हतु लोकन पेली जवार अनुगाव थयो के ग्रहस्त धर्मपन योग साधनानी सम्तुल्य चे नारी महत्म्य प्रकर्ण बतावता धुरुशी बतावे चे सत्र प्रवचने तक्त्र तृती यस्य दिनस्यतु अभूदू पस्थिति ही साचर सोत रुणा महतिन रुणा पावो एपावन नारी प्रकर्णमा जेगी तो पहला आपने एक प्रज्यागित जहां कहीं भी होता है नारी का सम्मान वहीं देवता करते है प्रेम सहित विश्त्राम वहां देवता करते है प्रेम सहित विश्त्राम नारी तू नारायनी नारी तू महान नारी तारी गाउर उगाथा गाए वेद पुरान नारी तू चाहे अगर तो आजगत पल की सके छे चाहे तो तू श्वरिग बनावे चाहे नर करती शके छे चाहे तो तू श्राप बने के बनिश के वरदान नारी तारी गाउर उगाथा गाए वेद पुरान अपमानम करो मत नारी का इसकी पीडा को पहचानो यह नारी तुम्हारी जननी है इसकी गाउर उगरिमा को जानो आवे छे संतानो पहला माता तारा उदरमा पामे छे संतार एवा होय तारा रदयमा देव बनावे के दानव ए तारा अथनी वाच नारी तारी गाउर वगाथा गाए वेद पुरान यह ग्रह लक्ष्मी यह अनपुर्णा यह कामधेनू शातार बनी वही रिद्धी सिद्धी और स्रद्धा है यही कल्प व्रक्ष की छाए बनी नारी तू नारा यनी नारी तू महान नारी तारी गाउर वगाथा गाए वेद पुरान जो तू तव शल्याब ने तो त्रिराम ने अवू पड़े श्याम पड़ आवीश के छे जो तू देव की बने सरस्वतीन लक्ष्मी रूपतु तू दुर गासमान नारी तारी गाउर वगाथा गाए वेद पुरान इसकी शितल छाया से ही सब घर परिवार महकता है इसका संरक्षन पातर ही नर सच्चा मानो बनता है विश्णू शिव के आदी ब्रह्म पर शक्ती तुझने माने छे नारी तारा कोडामा अवतार श्यम पधारे छे दन दन है नारी तुझ थी तुझ थी तुझ थी तुझ धन ठई जाए नारी तारी गाउर वगाथा गाए वेद पुरान अने प्ले जिक यूं जहां कहीं भी होता है नारी का सनमान वहीं देवता करते हैं प्रेम सहित विश्राम आउ नारी जागरणनों ज्यारे महान अध्याय लिदोचे महा प्रकरण लिदोचे त्यारे नारी नारी नुझ शाचु आभूशन गरेना नहीं पन शदगुणों छे आपना संतानों ज्यानवान धर्मसिल धनवान तता सकती संपन बनवा जुए ये मार्टे स्त्रियो नुझ दिवन विलासिता थी नई परतु शदगुणों शाधाय अने सहिश्मात थी ओतप्रुत होवुँ जुए स्त्रियो शिक्षित तथा विचारवान होए तोज तेवो राष्ट निर्मानना कार्यों मां मदद करीशन देखे आवा पावन अलारी महा प्रक्रणमा आमा ते पहली जरूरियात एचे कि ते ओ संकुचित विचारधारा थी मुक्त होवी जुए और कर्तव ये पालन तरप तेमनु ध्यान वदारे होवु जुए कर्तव येनी अंतर्गत काउटुम्बिक शुव्यवस्था सबंदी जवाबदार्यों खुब आवी जायेचे गरेना प्रत्ये वदारे आकर्शनों होवानी समस्या थी विजा बदाक्षेत्रों पर खराब प्रभाव पड़ेचे एना कार्णे अर्थव्यवस्था तथा मनुष्यनू नैतिक जीवन पन विक्रूत थाई जायेचे समाज तथा राष्ट्रनी सेवामा पन एनाली दे गरबड पेदा थाएचे नारी जाती स्ने तथा सवजन्यन देवी चे ते पुरुष्णू निर्मान करेचे कोई पन राष्ट्रन उदाए नारी जाती ना उत्थान्थी जिठाएचे ते नारी जातीयों ने जागरूत करीने आगर लाव विजुए तथा तेमने निर्मान क्षेत्रमा आगर वधार विजुए एमा कोई बाहय हस्तक सेप थई शक्तो न थी गरणा प्रत्यनू आकर्शन गटारवा तेम नामा एकज समझ उत्पन कर विजुए विचार सिल्स्त्रियों पोतेज एमाटे कैंक नगर कारे करूँ जुए एना थी बिजी बद्धी जिस्त्रियों ने पन आभूस्णों नी निर्थकता समझा से अने सिक्षण नो फेलावो खुब जडब्थी करवानी जरूर से आपनो यूग आपना विकास्टनो यूग छे आपनने राजकिये स्वतंत्रता मड़े घणाबधा वर्षो थई गया एम छता परंपरागत कूरुतियों अनत तथा कूरिवाजों आजे पन एवान एवाजे छे जो तेमने दूर करवाम आवे तोज आपने सर्वांगी विकास्टना प्रगतिना द्वार खुली सके छे शिक्षित नारियोंने आवाहन करवाम आवे छे के तेव भारतना आर्थिक तथा नैत्तिक विकास्टमा पोतानो संपुर्ण सहयो गाते आपुन्य कारे माटे सोना के चांदिना आभूशनोंनी जरूर नथी परन्तु तेमने सदगुणों थी पोताने संपुर्ण गार्वी पडशे सदगुणों शील तथा लज्या एज नारिनू साचू आभूशन शीलवान बनू एतो कोई पन अलंकार करता वधारे स्रेष्ट चे अवे तेमने आवा सदगुणों नाज दार्ण दागीना करवा जोई ए परंपुज्य घुरुदेव नारी जागरण ना मात्म्यना प्रक्रण मात्रण हैंचे सत्र नत्री जादिव से खुब स्त्रोतावनी हादरी हती और शुग्ने जो स्त्रोताव होता सम्जू सोताव होता विग्ने जनोनी सुग्ने जनोनी संख्या दरोज आप्रग्या पुराण कथामा दिन प्रती दिन वजती जती हती लोकोंने पहली जो आर अनुबव थयो के ग्रहस्त धर्मपन योग साधनानी सम्तुल्य चे अने उदार मर्यादावने अनुरूप एने निभाववा थी मनुष्य पुण्य परमार्थनों भागिदारी बनी सके छे साथे साथे ए समाई दर्मियन पराक्रमनों अभ्यास्त करते करते प्रती बामेडवानी साथे साथे खुब परमार्थ कारेपण करी सकेचे पुण्यारच कारेपण करी शकेचे अम्रत वचन साभडवा माटे आतूर जन्समुदाईनी उत्सुकता जोई अने महर सिद्यों मेने खुब शंतोस धतो हतो कारण के तेमनु प्रवचन ध्यान पुर्वक्षा बढ़वा मा आउतू हतू तेव पोताना प्रयासनी सार्थक्ता आनु गविरया आता आ प्रग्या पुरान ए सार्थक जीवनने सार्थक करतू प्रग्या पुरान छे ग्रहस्थ जीवन होए, परिवार व्योष्था प्रकरन होए, के नारी महात्मे प्रकरन होए ग्रहस्थ दर्मने सामा निरित उपबोग प्रदान मानुवा मावेची तथा एउ आची आद्यात्मन व्लक्षे हेमा सिद्ध थतू निती परन्तु आ सत्र के जे खास करीने ग्रहस्थ जीवन ने लक्षमा राखिने जी योजवाम आवियो छे तेमा सत्रा ज्यक्षव द्वारा अनेक जग्याए एनेक योग साधना जीवन देवतानी साधना आराधना नी उपास उपमा आपता एना महत्मे उपर खुब बार मुकुवाम आवियो छे विभूतियो प्राप्त करवा माटे परिवार विशुद्ध रूपे प्रयोग साधा अथ्वातो पाट साधा छे तेमा मानवीना पराक्रमनी परिक्षा थायेच अने तेना परिणा प्रमानमा तेने उपलब्दियो प्राप्त थायेच कोण एने केकला प्रमानमा कै रिते पुन्य प्रयोजनों माटे वापरेच ते तेनी आंत्रिक कक्सा तथा सुसंशकारो पराधार राखेच आवारदै ग्राही प्रतिपादनोंने साब्डीने स्रोताओ पोताने धन्य मानेचे एश्वाभाविक छे। एमा सहेज पन संदे है के संकाने शा अस्थान मठी। पूरुस्तो एनो मात्र सहाय कजी छे। ते साधनों वगेरे भेगा करे छे अन्य सहयोग आपे छे। आना कारने त्यानी प्रसंसा वधू करवा मावी छे। नारी ग्रोह लक्षमी छे। एने गर रुपी देवाले मा रहेली प्रत्यक्ष देवी मानुई जोए। एवो जे शन्मान और अनुदाने ने आकों जोए। ए दरेक सद ग्रहस्थनू सवथी पहलों कर्तव्यच के माता, भगीनी, पत्नी और कन्या माथी गम्मेते रुपे नारी रहे। ए ने स्वास्त, प्रसण, सुशिक्षित, स्यावलंबी, सुशन्स्कृत, तथा प्रतिभावन बनावामां सहरजपन कचास नराख विजुए, कसर नराख विजुए। आ प्रकारना प्रयत्नों सतत चालू राखवाम आवे ए प्रयत्नोंनी सहेज पन उपेक्सा न करो नहीं तो मोटामा मोटु नुक्सान थवानी सक्यतारेज आजे आपने खुब मोटको मुक्षान भोगी रहा ची है कारण कि आपने नारी जाती ने प्राधान्य आप्यों न थी सास्त्रोमा नारी नी महत्ता अने एनी गरिमानु वरणम करता केवामा आविंचे के नारी एज ब्रह्म विद्या चे एज स्रद्धा चे एज सक्ती चे एज पवित्रता चे एज कला चे औने आशंसार्वा ये सर्वस्रेष्ट शोरूपे द्रश्टि गोर्चर थाएचे ते बद्धूंज चे नारी एज साक्षात काम देनूँ चे अन्ण पुर्णा चे रिद्धी छे, औने तेज मनुष्यना बदाज अभावो, कस्टो औने संकतोनु निवारण करवामा समर्थ चे, शक्ती शारी छे, जो एने स्त्रद्धा औने सदवाव थी सिंचुआ मा आवे, तो ए समतोल सोमलत्ता विश्वना कणे-कणने स्वर्गी ये परिस्थितियो थी आत्प्रोत करी शके चे नारी ने परिवार नुप प्रान तथा रदैके वामावी चे परिवार नुप संपुर्ण अस्तित्व तथा वातावर्ण नारी पर सो ग्रोहिनी पर आधार राखे चे नारी पोतानी कोमरता, सुशिलता, सम्वेदना, करुणा, स्ने, ममता तथा आर्दिक विश्यस्ताओना कार्णे परिवार ना निर्मान कार्यों मा महत्तोनु स्थान धरावेचे अने आविश्वेस्ताओना कार्णेज ते घर अने परिवारना सभ्योनी सवथिवदार नजीक रहेंचे अने येमने प्रभावित्पन करेंचे ब्रहत सहितावा तो केवामा आवियोंचे पुरुशानाम सहस्त्रम्च सतीनारी समुद्धरेत एतले के सतीस्त्री मात्र पोताना पतिनोज नहीं परंतु पोताना उत्कुरुष्ट आचरणनी प्रत्यक्ष प्रेरनाथी हज्जारों पुरुशोनों उद्धार करेंचे एतले के स्रेष्ट दिशामा सारुयुँँ मार्कदर्श नापेचे नारी ग्रुह लक्ष्मी चे गार्नी अंदरनी व्यवस्थाती मांडीने परिवार मां सोक, शांती अने सवमन्य तानुवा तावर्न मोटे भागे एने ज निभावुँँ पडेचे एनामा परिवारने स्वर्ग बनाववानी इश्वर दक्त सक्ति रहेलीचे आठी एने ग्रुह लक्ष्मी जेवा सन्मान जनक सब्दोती संबोधित करवा मां आवेचे अने जिवन संगीनना स्वरुपे जन्म जन्मान तरोनो साथी मानवा मां आवेचे मनुश मरुती मातु केवा मावियुचे पूजाही ग्रुह दिपत दिप्तय अहा स्त्रीह श्त्रीह स्त्रीह स्त्रीयस्ट लोकेशुन विशेशुस्ती कस्चन ग्रुह स्वामीनी नारी पूजानी योग्यचे एना मा लक्ष्मी मा कोई तफावत नथी नारीनू देवत्व नारी देवत्वनी साक्षात मुर्तीचे देवी भागवत्मा तो केवामा आवियु चे के विद्ध्याहा शमस्ताष्तव देवी बेदाहा स्त्रियह समस्ताहाा सकला जगत्शु एतने के बधीज श्त्रियो आ बधीज विद्याओर नी देवी रूपज छे नारीना अंतह करण मां कोमरता, करुणा, ममता, सहरदयता तथा उधारतानी पांच देव प्रवरुतियो सहज रूपेज वधारे जोवा मलेच आथी एने देवी शब्दती शनमानित करवा मावेच जो एना माए गुणो प्रचुर मात्रामा नहोत तो पत्नी तरिकेनु समर्पन मातानी जान जोखम्मा नाखवानी बलिदानी प्रक्रिया बहेनन पूत्रिनी अंतरात्माने गदगदित करनारी विशेष्था केवी रिते सक्य बनत एना अदैवी गुणो एज एने वुण परमार्थ परायन तपस्वी जीवन जीवानी शम्ता पेदा करीच आउँ और आयासे नथी बन्यु आ प्रतिष्ठा माते प्रतिष्ठा ने प्राप्ट करवा माते नार्योय लांबा समय थी उंडे सुधी उंडी उंडी खुब तपस्वीर्या करीचे पुन्या कापी पुरंद्रा नारी कुलैक सिखामनी अर्थात येने पोतानी संपुर्णा सक्तियोना श्रेष्ट विकास द्वाराज आ आधुरावने प्राप्त करियों छे येनी पाचण येने तप आप्यों छे साधना करी छे लोक कल्याने नी विधातरी पथ दर्शावनारी अने संग्रक्षन करनारी नारी शक्तिनु नामज देवी छे पोताना आश्वरूपे बार्त्विय नारी आजे पन प्राचिन गुणो धरावे छे के जेना द्वारा भूतकाण मा एने समाजना समग्र विकास मा योगदान आप्यों हतो जो के तेनी तेजे स्विता जाखी पड़ी गई छे छता पड़ जो एना परचड़ेला कच्राने दूर करवामा आवे तो नारी पोतानी महत्ताने फरित्री स्थापित करी शक्ये छे केकलो अदभूत नारी नु महिमा बतावे छे ब्रह्म पुरानमा व्यास जाबाली समादना रूपे एक आख्याई का आवे छे व्यास जाबाली ने ये बतावे छे के हे जाबाली पुत्र माटे मातानु स्थान पिता करतापन वधारे होई छे कारण के तेज तेने पोताना गर्भमा धारन करे छे जाबाली ने अध्वूत बतावे छे व्यास्ति ये जाबाली पुत्र माटे मातानु स्थान पिता करता पण वधारे छे कारण के तेज एने पोताना गर्भमा धारण करे छे पोताना रस, रत अने सर्लिथि नहीं परंतु भाव नाव अने संस्कारों थी पन तेनु पालन पोशन करे छे आथी ते सर्व स्रेष्ट मार्गदर्शक अने कल्यान कारक गुरुना रूप मां स्थापवा योग जचे नास्ति, पुत्र, सम प्रिया, एने पुत्र करता वधारे बिजु कसुझी प्रिया नथी तेथी मनुष्य मात्रणु ये करतवय छे के ते परम आध्यात्मिक शक्ति नारूप मां माथाने प्रतीश्ठित करे प्रत्येक नारीमा भाव वत्सला नारीनू स्ञुरुप जोए नास्ती भार्या समम मित्रम माता समान नारीनु बिजु सोरुप छे पत्नीनु सहधर्मीनीनु आ सोरुप मा एदे सवती महान मित्रनी उपमा आपवामा आवी छे जीवननी मुश्केल मा मुश्केल परिष्थितियों मा जारी जगतना बघाज लोको शाथ छोड़ी देचे दन संपतिनो पडविनास थे जायेचे सरी रोगी अने निर्बड थे जायेचे आवी परिष्थिति मा पन सहंसिल पत्नीज पूरुषने साथ आपेचे अने एनी दरेक मुश्केली मा बिजु कदाच न बनी सके तोपन पूरुषने मनोबड एनी आसा अने एनी समेदनाने नियमित बड़ आपती रहेचे नास्ती स्वसा समामान्या बहें समान कोई सनवान्य नथी आ स्वरुपमा नारिये पूरुषने जेशने आपेओ छे एना थी आपना सामाजी सबंदो अने जातिय बंदनों सुद्रड बन्या चे बार्तिय वीरोने बुराईयो सामे लणवानी प्रेरणा आपनार यमना गवरव पुर्ण मस्तत्पर विजय तिलक करनार बहें ना सबंद माँ आजे पन इभाई बहें ना सबंद केटला मदूर चे तेनो अनुभाव दरेक बार्तिय रक्षा बंदनना पवित्र दिवस्य धाये चे गुरुहेशु तनया भूषा अर्थात कण्याना स्वरुप माँ नारी ए घर नी शोभाँ चे ते पोताना आनंद प्रमोध थी ग्रहस्थ जीवन माँ जे सरस्था लावे चे तेतली पुत्र पण लाविशक्तो न थी अने एतला माटे कन्या पुत्र करता पण वधुभावना सिल होईचे तेती तेनी पासे थी मडता स्नेहनु प्रेमनु मुल्य अने महत्व खूब अनेक गणुँछे पोताना चारे श्वरुपोमा भूत्कारेनी भारतिय नारिये पुरु स्वर्ग उपर जेजे उपकारो करयाचे एनी तुल्णा कोईपन दैवी सत्तानी साथे सहर्ष करिशकायेचे एमाज नारिनु पल्लों भारे रहेचे आथी एने देवी कहेवी ए प्रत्यक द्रस्तिये उचीत छे न्याय पुरुणाचे एना आगवरावने पूर्ति प्रतिस्ठा मडवित जोए आभावना साथे नारि महत्मेने शरुवात थेईचे आवो गुरु तरनों मवन्दन करता करता आज ना दिवी संदेशने अहिया पुर्ण करिये आवती कहले नारि महत्मे उपर वधो जोशों गुरु देवत तमारी जय जय हो घुरु देवत तमारी जय जय हो शद गुरु तमारी जय जय हो शद गुरु तमारी जय जय हो गुरु देव तमारी गुरु देव केछे बहिनो माटे जागो प्यारी बहिना जागो अब समय नहीं है सोने का सोई शक्ति को पहचानो अब गया जमाना रोने का चंड मुंड के मर्दन को तुम महाचंडी के बन जाओ महिशा शूर का वध करने को तुम महादूरगा बन जाओ जागो लक्ष्मी बाई जागो आशूरी शक्ति से टकराओ सत्यवान को सावित्री बन यम राज से आज छुडा लाओ सत्यवान को सावित्री बन यम से आज छुडाला हो तुम जागो तो जाग उठे सारा हिंदुस्तान जगत गुरु फिर्शे बने अपना देश महान जगत गुरु फिर्शे बने अपना देश महान अधभु तो आतो नारियोंने जगाडवा माटे गुरु देवे करी छे सुन्दर द्रश्टान तो द्वारा करी छे नारी आज रुष्टीनु सावंदर याचे एने जीवन कलाकरुती ना रुपे जोई शकाएचे एने सनेह आपो आपनु ध्याई होवु जुए कारण सनेह आपो ए एनी प्रवरुती छे अने अनुदान आपो ते एनो शोभाव छे एनामा जीवन संचारना बदाज ततोने शुरुष्टाए ठासी ठासी ने भर्याचे अने सर्जननी अने गड कुरुपताने शुगर्तामा बदली नाख्वानी क्षम्ताईने आपी छे मनुष्य पासे पोतानू केवडावाजी उपकाई जे काई छे त्या नारीनू अनुदान चे वनस्पती उत्पन करनार धर्तीनू पोतानू गवरवचे पन मानवीनी स्रिजयता तो जननी चे अने एतला माटेज किदू जननी जन तो भक्त जन काँदातां का शूर नैतो रेजे वाजनी पन मत गुमाविश्टनोर मानवनी स्रिजयता जनननी चे खनी जो अने वनस्पतीयों करतां मनुष्य स्रेष्ट चे आथिया धर्ती करतां जन्मदात्री जनननीनों मैमा अनेक गणो वधारे चे प्रुथ्वी पर आपने निर्वाह करिये ची परन्तु नारीतो समग्र मानव स्रुष्टिनों सर्जन अने पालन पोशन करे चे मानव गर्भ माताना उदरमा पक्को बने चे सिशुनो प्रारंभिक आहार माताना व्रक्षा स्थड माथी जी टपके चे मातानो प्यार पीने अंतरात्मा उल्ठाशन उभवे चे विक्षित थाये चे अने एकला माटेज कहिऊं चे जननीना हैयामा पोढंता पोढंता पिधो कशोंबी नोरं दोड़ा धावन केरी धाराये धाराये टपक्यो कशोंबी नोरं दोड़ी धावन केरी धाराये पाम्यो कशोंबी नोरं वू आज मने लागयो कशोंबी नोरं हो आज मने लाग्यो कशों बीनो रंग शिशो नो प्रारंबिक आहार माताने व्रक्ष स्थड माती टपके छे यह मातानो प्यार पीने यह मातानो प्रेम पीने अंतरात्मा उलासनो भवे छे अने विक्षित थाये छे एनाची वदारे सारू पोषन, सारू अभिवर्धन अने संग्रक्षन बिजु कोई करी शक्तू न थी मात्र सरिर ज नहीं, परंतु अंतह करणनो निर्मान माताना पालवनी छाया माताये छे उम्मर लायक पूरुष नारीना समर्पन भर्या अनुराग मेडवीने अलवकिक आनंदने शंतो शनुबवे छे स्रिजननी आ देवी जे गरमा रहे छे, त्यां गुरुह लक्ष्मीनी भुमीका आदा करे छे अने गरमा श्वर्गनु अवतरण कई रिते थाई सके, त्याने व्यवहारमा प्रत्यक्स करी बतावे छे श्यु नारीनी महानता बतावी छे गायत्री महमंत्रनु छट्टो अक्षर व ए नारी जातीनी महानता अने तेना विकासनु शिक्षण आपे छे वद नारी विना कोडण्यो निर्माता मनु संतते महत्व म्रचना सक्ते स्वसाया नार्या ही ग्यायताम अर्थात मनुष्यनी निर्माता नारी छे नारी पोतानी सक्तिनु महत्व समझु जोईए नारीनु गवरव इना जन्यनिना पदमा रहेलू छे खरेखर सामन्य प्राणियोती भरलिया दर्ति पर मातानु रदय एक दैवी विभूती छे माता धरित्री जन्यनी दया दर्तयता सिवा देवी त्रिभुवन स्रेष्ठा नेर्दोसा सर्वस्दुखा अध्वुत बतावियों छे वेद व्यास्जिय नारीन उप्रोक्त एक्विश्मी सदिना नाम्ती संबोधित्स करीने एना खुब गुणगान गाया छे पची आगड कयों छे नास्ती गंगा समम तिर्थम नास्ती विश्णु शमा प्रभू नास्ती शंबु शमा पुज्यो नास्ती मात्रु शमो गुरू अर्थात गंगा समान कोई तिर्थ नथी विश्णु शमान कोई प्रभू नथी अने सीव शमान कोई पूज निया नथी तथा वात्सले मैं मात्रु नारी समान कोई गुरू नथी क्ये जे आलोक तथा परलोक मा कल्यान कार नारी मार्गे आपन लई जे सके आ गुरू नारी ए गुरू छे जे आलोक अने परलोक मा कल्यान कारी मार्गे आपन लई जे सके एवि दिव्यो एम नामा भावना रहेली छे ब्रमाजी आसरिष्टनी रचना करेचे विष्णू एनु बरण पोषण अने संवर्धन करेचे अने सुख्ष्म आध्यात्मनु रहस्य जो स्थूडु रुपु मा जोवू होए तो तेनी जांकी माताने जोईने करी शकाएचे ब्रमा अने विष्णूनी दैवी शक्तियो आप्रुथ्वीपर माताश्वरुपे पोतानु कार्य आजेपन करी रही छे अना दिकार्थी करी रही छे अने अनु भूतिना आधारेज सास्त्रकारोय कयमू पडियू छे या देवी शर्व भूतेशू मात्रु रुपेण संस्थिता नमस्तस्याई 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 नमो नमा संसार्नी रचना अनेनु भरण पोषण करनारी देवी शक्ति आ स्थोडु संसारमा नारीना मात्रु शोरुपुमा स्थीर थैने पोतानु कार्य निरंतर करती रही छे निरंतर करी रही छे आथी आ मात्रु शोरुपा नारीने आमे वारमवार नमन वंदन करिये छिये आ तथ्यना द्रस्टा एक मनी सिये कैयों छे कि इश्वर ने बाद करता आपने नारीना सौथी वधारेमा वधारे रूनी छिए प्रथम तो आ जीवन माटे अने पची एने जीवन जीवा योग्य बनाव्या ते माटे तात पर एए छे कि मनुष्य जीवन नी बदी जी संभावनावना मूड मानो अनहद प्यार प्रेम एनो त्याग अने नी महान सेवाओज रहेली छे वनमा उगेला एक छोड़ने वडगीने एक वेल पन छोड़नी बराबर थाई गई छोड़नो आस्रेलाई एने फड़वा फुलवानो शरू करी दिदू वेल ने फालती फुलती जोईने वरक्षने अहंकार आवी गयो के जो उना होत तो आ वेल क्यार नी नास्पामी होत एने तेने दमकावता कईउ अरे ओ वेल उतने जे कहुँचू एने तो बराबर पालन कर नहीं तो तने मारीन भगाडी मुकिस आम ते वेलने दमकावती रही दमकावी रही ओतू आवरक्ष एतला माज बे मुशाफरोतने आथी निकड़ो एक बोलो बंदू जूओ आ वरक्ष क्यों सुन्दरने सितर छे एने उपर केवी सरस्वेल फेलाई छे आओ आई उपर थोड़ी वार आराम करिये पोतानू महत्तो आ वेलना लिदेज छे आ साम्बली ने वरक्ष नू अभिमान उतरी गयू ए दीवस्तियने वेलने धमकावानू पण बंद करी दीदू छे मानवो आपने पण हवा अभिमाननू त्याग करू जू ये हूँ मारा थकी बदू चाले चे हूँज बदू करू छू मा हूँ नहो तो आसंसार चाली नसकत आरे बाप अखोटू अभिमन छोड़ी दे गुमान तमारू टक्षेना धन जोबन कायम रहेशेना भत्ती सतकर्मो खूब करो बिजू संगाथे आउशेना त्याजी सिग्रलाबनी द्रस्तिने अंतिमक्षण नो विचार करो ये आपना पित्रुओनी भश्म कहेचे आ प्रग्या पुराणनी दिव्य चिन्तन कहेचे के जीवो मृत्यूनो जराविचार करो अध्भूत वातो बतावीचे आ सांब्ली अवेलनू अव्रक्षनू बधूज अभिमान उत्री गयूं अने एणे ए दिवस्थिज वेलने धमकावानू बंद करी देदू बिक्षोनी उध्यान माथी एक सुगंधित फूल चूटी ने लावी हती अज खूला नेत्रो थी पोताना आराध्य देवने सोधती शोधती एकज दिशामा अविरत गती थी जै रही हती रस्तामा जयापन अंगुलीना फूल पड़ी जता त्या दिशाव मैकी उठती सुगापान मुश्कुराई जता जयने सोधी रही हती ते मड़ी गयो बिक्षोनी एध्यान मग्नों बिक्षोना चरणों पर बदा फूल चड़ावी दिदा मस्तक पन स्रद्धा थी नम्मी गयू बिक्षोनी अँखो खोली आने संकोचाई ने कईू आसू करिऊ बिक्षोनी यह स्थिर्वाणी थी कईू मारा भगवान माटेज जय लावी हती तेमने तेमने टेन सोपी दिदू बिक्षोनी चेतना तेज बनी आने एने कईू तो सुन, तुमारा मार्ग मा अवरोत बनीश, भिक्षूनी बोली ना, आप आपना मार्ग आगडवधू, मैं मारा भगवान बदली नाख्या छे, एने बन्ने रस्ता, अने बन्ने रस्ता एक करी रही चो, कारण प्रेम मा जुदाई होती न थी, प्रेम प्रेम सब कोई कहे, प्रेम न जाने कोई, प्रेम जो जाने जगत में, तो जुदा रहे न कोई, डाई अक्षर प्रेम का पड़ेशो पंडित होई, नारी प्रगती ना मार्ग मा आवतु रोडू छे, एम मानू भुल भरेलू छे, शाथी वाद तो हे छे, आत्मिक प्रगती एक दम सरण बनी ज जाये छे, जारे इनों सहयोग मले छे, त्यारे बदुच सरण बनी जाये छे, अपना महापुरुषोय कायों पन छे, दरेक सफ़ड पुरुषनी पाचर एनी पत्नी नो आथ होई छे, खुब सुन्दर द्रस्तान तो पणापया छे, शास्त्रों मा तथा इतियास मा जे पिनेज, तेवो शफड ने अनुकरणिया जीवन जीवी सक्या हाता, बंगार ना निर्धन विद्वान, प्रताप चंद्र राये, पोतानी बदी शक्ति अने संपति कामे लगाडी ने, महाबारत ना अनुवादन नुकाम आथमा लिदू, तेवो पोताना जीवन मा ए पु आविशाह सिक्ता जो अमडेची, साम्यवादना प्रवर्त कार्ल मार्क्स, ए पन काई कमाई सक्ता नो होता, ए काम एमनी पत्नी जेनी करती हती, ते जुना कपडा खरी दीने, एमा थी बाड़कोना कपडा बनावती, अने फेरी खरी-खरीने ए वेचती हती, आदर सो माटे पतियों ने आरिते नारी जागरूतिये प्रोत्साहित करवामा, अने सहयोगापवामा, खुब सहयोगापयों छे, आमा अब जा कार्यों मा पत्नियों उच्च संकल्प बड़ज काम करे छे, मैत्रै याग्यवलक निसाथे पत्नी नही, पन धर्म पत्नी बनीने रहियती, र पत्नी पन दिन दुखियाओनी सेवा करवाना उदेश्ती, येमनी साथे लगन ग्रंथी थी जोडाईयती, अधभूत नारी मात्मे प्रक्रण बतावियों छे, नारी ना सुंदर गुणगान गावामा आव्या छे, नारी मनुष्यना संपूर्ण विकास्तनु एक ये ने सन्माला पूझो ये विद्धिवे वातों आप्रग्या पुरारमा बतावी छे, वादू आउतिकाले लेई